समग्र शिक्षा अभियान से वेतन पाने वाले 2.5 लाख शिक्षकों का 1700 करोड़ से अधिक वेतन वृद्धि का एरियर बकाया है। जय हिंद, नमस्कार। संजीव समीर लाइव में आपका स्वागत है। आपको बता दें कि राज्य के लगभग 2.5 लाख से अधिक स्कूली शिक्षकों के 9 माह के वेतन वृद्धि की बकाया राशि 1200 करोड़ से अधिक का भुगतान नहीं हो सका है। वहीं 80,000 वैसे शिक्षकों को भी एरियर बाकी है, जो बाद में प्रशिक्षित हुए हैं। यानी सभी शिक्षकों का कुल एरियर 1700 करोड़ से अधिक बाकी है। शिक्षा विभाग ने 15% की दर से वेतन वृद्धि का बकाया राशि भुगतान के लिए 13 सितंबर 2022 को राशि भी जारी किया था, लेकिन भुगतान नहीं हो सका है। जैसा कि आपको पता है, पंचायत और नगर निकायों के माध्यम से नियोजित शिक्षकों के वेतन में 15% की बढ़ोतरी का लाभ अप्रैल 2021 से दिया गया है। समग्र शिक्षा अभियान यानी SSA के तहत भुगतान होने वाले अधिकांश शिक्षकों को अप्रैल 2021 से दिसंबर 2021 तक 9 माह का बकाया राशि का भुगतान नहीं हो सका है। वहीं GOB Bihar सरकार मद से भुगतान होने वाले 50,000 शिक्षकों का वेतन वृद्धि का एरियर भुगतान हो चुका है। नियोजित शिक्षकों को 15% वेतन वृद्धि के हिसाब से 3 से 3,500 रुपये तक प्रति माह का लाभ मिला था। इस हिसाब से एक शिक्षक को 40 से 45 हजार रुपये का वेतन वृद्धि राशि का एरियर भुगतान होना है। लगभग 80,000 ऐसे शिक्षक हैं जो बाद में प्रशिक्षित हुए थे, उनका भुगतान होना है। इस मामले में परिवर्तनकारी शिक्षक महासंघ बिहार ने मांग की है कि सरकार जल्द से जल्द भुगतान सुनिश्चित कराए। परिवर्तनकारी शिक्षक महासंघ के प्रदेश कार्यकारी संयोजक नवनीत कुमार ने बताया कि GOB मद से उन्हें 9 माह का एरियर 39,600 रुपये का भुगतान हो चुका है, जो बाकी है उसे जल्द भुगतान कराए सरकार। वहीं TET शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष अमित विक्रम ने बताया कि एरियर भुगतान के लिए सरकार ने 2140 करोड़ का राशि आवंटित किया था, लेकिन भुगतान नहीं हो सका, क्योंकि उस राशि का कहीं कोई पता नहीं चल रही कि राशि कहाँ गई। ऐसे में अमित विक्रम ने बताया कि इसके लिए हमने मुख्यमंत्री को ज्ञापन दिया है और जांच की मांग की है, जल्द ही इसका समाधान कर लिया जाएगा।
मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना न भूलें।